Now it's time to summon the most powerful Shikigami ever, General Mahoraga.
Yeah, that's all. What's next?
Jujutsu Kaisen का episode number 17 was on fire, और होगा भी क्यों ना, King of Curses versus General Mahoraga के बीच में फाइट जो हुई है, आ हा हा मजा ही आ गया। Without any manga spoiler, Jujutsu Kaisen के एपिसोड नंबर 17 के बारे में मैं काफी सारी चीजें बताने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर। टेन शेडोज की टेक्निक कैसे काम करती है, mahoraga की पावर एबिलिटीज के बारे में जानेंगे और इसके साथ ही साथ मैं बताऊंगा कि कैसे sukuna ने mahoraga को डिफीट कर दिया। So without wasting any time, let's hop on to the video. तो एपिसोड की शुरुआत होती है मेगुमी फुशिगोरो से, जिसकी हालत बहुत ज्यादा खराब हो चुकी है। अगर आपने जुजुत्सु काइसन का जो 16th number का एपिसोड देखा होगा तो आपको पता होगा कि तोजी और मेगुमी की फाइट काफी ज्यादा इंटेंस थी। ऊपर से इस बंदे ने भी पीछे से वार करके इसकी और भी ज्यादा हालत खराब कर दी है। मेगुमी अपनी टेन शेडोज की टेक्निक के बारे में एक्सप्लेन करता है कि शुरू में अगर कोई भी यूजर जिसके पास टेन शेडोज की टेक्निक है उससे डिवाइन डॉग्स मिलते हैं, जो कि एक काइंड ऑफ स्टार्टअप है, आप बोल सकते हो कि किसी भी यूजर के पास ये रहते ही रहते हैं। लेकिन बाकी बचे जो 9 शिकिगामी है, अगर उन्हें कंट्रोल करना है तो उन्हें आपको डिफीट करना पड़ेगा और वो शिकिगामी अपने ओनर का हो जाएगा। तो ऐसा सा कुछ रूल है। तो कंक्लूजन ये है कि अगर आपको कोई शिकिगामी चाहिए डिवाइन डॉग्स के अलावा तो उन्हें आपको हराना ही पड़ेगा और तभी आप उन्हें कंट्रोल कर सकते हैं। आगे हमें फ्लैशबैक दिखाया जाता है गोजो और मेगुमी का, जहां पर गोजो मेगुमी से सवाल कर रहा होता है कि तुम्हें पता है कि जेनिन फैमिली और गोजो फैमिली के बीच में दुश्मनी क्यों चलती आ रही है, जिस पर मेगुमी का तो कोई रिएक्शन नहीं आता, लेकिन गोजो उसे बताता है कि बहुत सालों पहले एडो पीरियड या फिर केचो पीरियड के अंदर गोजो फैमिली का हेड और जेनिन फैमिली के हेड के बीच में काफी तगड़ा मुकाबला हुआ था, जहां पर वो दोनों ही एक दूसरे से हार गए थे। गोजो फैमिली के हेड के पास गोजो की ही तरह 6 आईज और लिमिटलेस कर्स एनर्जी थी और वहीं जेनिन फैमिली के हेड के पास मेगुमी की तरह ही 10 शेडोज की टेक्निक थी। लेकिन सवाल ये उठता है कि अगर शिकिगामी जिसके पास 10 शेडोज की टेक्निक है वो किसी भी शिकिगामी को समन कर सकता है, लेकिन वो उसे कंट्रोल ही नहीं कर पाए तो क्या फायदा। लेकिन यहाँ पर एक फायदा मैं आपको बता दूं कि अगर यूजर मरने वाला हो तो वो अपने अपोनेंट को एक रिचुअल के अंदर फंसा लेगा, जहां पर उन दोनों को मिलकर उस शिकिगामी को हराना होगा, तभी वो मारा जा सकता है। और एग्जैक्टली मेगुमी यही करता है, वो एक ऐसे शिकिगामी को समन करता है जिसको वो कंट्रोल नहीं कर सकता लेकिन समन जरूर कर सकता है, और एक ऐसा शिकिगामी जिसको कोई भी कंट्रोल नहीं कर पाता है, उसे सुनकर इस बंदे की फटके चार हो जाती है। अब यहाँ पर इस बंदे को समझ में आ चुका है कि उसे रिचुअल के अंदर फंसा लिया गया है, जहां पर उसको और मेगुमी को इस शिकिगामी को हराना होगा तभी मारा जा सकता है। और यहाँ पर तो मेगुमी बिल्कुल भी ये चीज कर नहीं पाएगा क्योंकि उसकी हालत तो बहुत ज्यादा खराब हो चुकी है। ले देकर यही बंदा है और इस बंदे को देख के लगता नहीं है कि ये mahoraga को हरा पाएगा। और जैसे mahoraga समन होता है उसी टाइम पे sukuna को उसकी प्रेजेंस का एहसास होने लगता है और फटाफट वहां पे आ जाता है और देखता है कि मेगुमी की हालत बहुत ज्यादा खराब हो चुकी है, लेकिन वो उसे मरने नहीं देगा क्योंकि उसे बहुत जरूरी काम है उससे।
समझ रहे हो?
अब यहाँ पर मेगुमी को तो sukuna मरने नहीं देगा, इसलिए वो अपनी एक्सटर्नल रिवर कर्स्ड एनर्जी का यूज करके मेगुमी को हील कर देता है। अब यहाँ पर sukuna एक आउटसाइडर है जो कि वो खुद भी बताता है, तो अगर उसने शिकिगामी यानी mahoraga को हरा दिया तो वो रिचुअल नलीफाइड हो जाएगा। और इसी टाइम पे इस बंदे की कर्स टेक्निक के बारे में हमें रिवील किया जाता है कि ये बहुत ही ज्यादा डिफरेंट है। इसे एक मिरेकल टेक्निक के नाम से भी जाना जाता है, जहां पर यूजर छोटे छोटे जो मिरेकल्स होते हैं उन्हें अपनी आंखों के नीचे शेड्स के फॉर्म में स्टोर कर लेता है और जैसे ही उसके ऊपर क्रिटिकल कंडीशन आती है वो शेड्स धीरे धीरे गायब होते जाते हैं। अगर आपने नानामी वर्सेस इस बंदे की फाइट में देखा होगा तो इस बंदे को जितने ज्यादा पंचेस पड़े जा रहे थे उसके शेड्स गायब होते जाते थे। वो काफी स्ट्रेंज बात है कि इस बंदे को भी अपनी टेक्निक के बारे में पता नहीं है। अब इन सब के बाद होती है general Mahoraga versus king of curses की बैटल, जहां पर mahoraga sukuna पर अपनी ब्लेड से हमला करता है और वहीं sukuna उसे इजीली रोककर स्लैशेस वगैरह यूज करके उसे दूर फेंक देता है। अब यहाँ पर sukuna mahoraga के बारे में काफी बढ़िया चीज बताता है कि mahoraga की जो ब्लेड है वो एक पॉजिटिव एनर्जी कंटेन करती है जो किसी भी कर्स स्पिरिट के लिए काफी ज्यादा खतरनाक है। अब इस फाइट में इतना ज्यादा डिस्ट्रक्शन हुआ है कि बिल्डिंग्स तो इस तरीके से तबाह हो रही थी कि मानो डिजास्टर आ गया हो। भले sukuna ने 15 फिंगर्स को कंज्यूम कर लिया हो, लेकिन mahoraga sukuna को बराबर की टक्कर दे रहा होता है। अब यहाँ पर sukuna काफी अपने डिसमेंटल टेक्निक्स का यूज कर रहा था, लेकिन mahoraga पे उस पर अब असर नहीं हो रहा है। और इसका रीजन काफी इंटरेस्टिंग है, क्योंकि mahoraga के ऊपर एक जो व्हील है जिसे धर्म चक्र भी कहा जा सकता है, वो जैसी रोटेट करता है इसका मतलब यह है कि mahoraga ने अपनी ओपोनेंट की एबिलिटी को अडेप्ट कर लिया है, तो अब उस अटैक्स का उस पर कोई भी असर नहीं होने वाला है, जो कि अब sukuna को भी रियलाइजेशन होने लगता है। अब mahoraga को हराने के लिए केवल एक ही तरीका है कि कोई ऐसी टेक्निक का यूज किया जाए जहां पर mahoraga उस चीज को अडेप्ट ही ना कर पाए। तो एक बहुत ही पावरफुल टेक्निक का यूज करना पड़ेगा ताकि उसे वो एक ही बार में खत्म कर दे, तो उस चीज को वो अडेप्ट ही नहीं कर पाएगा, क्योंकि mahoraga को भी 2-3 बार का समय चाहिए रहता है किसी की भी टेक्निक को अडेप्ट करने के लिए। अब यहाँ पर sukuna समझ गया था कि स्लैशेस और डिसमेंटल टेक्निक का इस पर कोई भी असर नहीं होने वाला है, इसलिए वो यूज करता है अपना डोमेन एक्सपेंशन जिसका नाम है मेलोवरेंट श्राइन, जहां पर हमें इस डोमेन एक्सपेंशन के बारे में काफी इंटरेस्टिंग डिटेल बताई जाती है कि इसका जो डोमेन एक्सपेंशन है वो एक ओपन डोमेन एक्सपेंशन है, यानी कोई बाहर से उसे तोड़ नहीं सकता। और ये डोमेन एक्सपेंशन 200 मीटर के रेडियस में आता है, लेकिन sukuna मेगुमी को मारना नहीं चाहता था, 140 या 150 मीटर्स के अंदर ही रखता है और वहां पे वो mahoraga के ऊपर स्लैशेस का अटैक करते जाता है। लेकिन mahoraga ने यहाँ पे इस पॉइंट तक उन सारे अटैक्स को अडेप्ट कर लिया है, इसलिए sukuna ने फायर एरो का सहारा लिया जो कि उसने jogo के ऊपर हमला किया था, लेकिन इसकी इंटेंसिटी इतनी ज्यादा थी कि इसने जितनी भी चीजें आसपास की सारी पिघला दी उस बीच में। mahoraga उस चीज को अडेप्ट नहीं कर पाया और भस्म हो गया। और यही तरीका था mahoraga को हराने का, क्योंकि अगर कोई अटैक उसे एक ही बार में हरा नहीं पाया तो वो उस चीज को अडेप्ट कर लेता है। तो ये जो फायर हो रहा था उसकी जो इंटेंसिटी थी उससे mahoraga पूरी तरीके से खत्म हो गया और इस अटैक से बीचों बीच बड़ा सा गड्ढा हो गया जो कि बिल्कुल ब्लैक होल की तरह दिख रहा होता है। अब mahoraga को खत्म करने के बाद sukuna मेगुमी के पास जाता है और उससे सही सलामत छोड़ देता है। और जैसे टाइम खत्म होता है sukuna यूजी की बॉडी को छोड़ता है और यूजी जब आसपास देख रहा होता है उसे तबाही नजर आ रही होती है और उसे फ्लैशेस वगैरह भी आ रहे होते हैं जब वो कॉन्शियस नहीं था और sukuna ने कितनी ज्यादा बर्बादी मचाई है, जिस पर यूजी काफी ज्यादा टूट जाता है और यही कहता है कि अगर यही सब चलता रहा तो मैं एक मर्डरर कहलाऊंगा। और यहाँ पर एपिसोड खत्म हो जाता है। तो ये एपिसोड बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग था, खासकर इसकी बैटल। लेकिन इसके अलावा जो मुझे जो चीज खटक रही है वो इसका एनिमेशन। कहीं जगह तो एनिमेशन काफी ज्यादा बढ़िया था, लेकिन कहीं जगह तो काफी ज्यादा डिप हो जाता है। लेकिन जैसा कि मैंने बताया है कि हमें इस चीज से कंप्लेन नहीं करनी चाहिए क्योंकि मापा स्टूडियो के जो एनिमेटर्स है उन पर काफी ज्यादा बर्डन आ रहा है, बहुत ही ज्यादा अंडर पेड चल रहे हैं और कई कई लोगों को तो पे भी नहीं किया जा रहा है। तो इस चीज को देखते हुए काफी ज्यादा बुरा लगता है क्योंकि हम जिससे बहुत ज्यादा प्यार करते हैं उस चीज के लिए उन लोगों को काफी ज्यादा सेक्रीफाइस देना पड़ रहा है और सुनकर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। I hope कि ये सारी चीजें सॉर्ट आउट हो जाए क्योंकि अगर ऐसा ही चलता रहा तो जुजुत्सु काइसन के जो आने वाले एपिसोड है उनकी क्वालिटी और भी ज्यादा डाउनग्रेड हो जाएगी और सुनने में तो ये भी आ रहा है कि एपिसोड्स आने भी बंद हो जाएंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो के लिए बस इतना ही, मिलते हैं किसी और दिन किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।